हेलो एवरीवन, मैं Anita Thakur, welcome to my YouTube channel. और आज हम लोग पढ़ने वाले हैं CLASS IX/HISTORY CHAPTER 4 जो है उसकी सेक्शन लास्ट जो है हम उसको डिस्कस कर रहे हैं 4.5 को, जिसमें हम लोग पढ़ेंगे न्यू क्या क्या डेवलपमेंट्स हुई थी फॉरेस्ट में, ठीक है। तो जैसे कि यहाँ पर बताया गया है कि 1980s के टाइम पर जितनी भी गवर्नमेंट्स थी, चाहे वो एशिया की हो या अफ्रीका की हो, उन्होंने साइंटिफिक फॉरेस्ट्री को मतलब चलाना स्टार्ट कर दिया और ऐसी गवर्नमेंटल पॉलिसीज एंड फ्रेमवर्क बनाना शुरू कर दिया जिससे कि वो फॉरेस्ट को कंजर्व करके रख सकें और अपने पर्पसेस के लिए यूज़ कर सकें। लेकिन जो फॉरेस्ट कीपिंग कम्युनिटीज़ थी, जो लोग फॉरेस्ट पर टोटली डिपेंडेंट थे, उनको फॉरेस्ट से दूर रखा गया, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा क्लैशेस, बहुत ज़्यादा कन्फ्लिक्ट्स जो थे वो देखने को मिले, मतलब बहुत ज़्यादा लड़ाइयाँ झगड़ा होना शुरू हो गए। अब ये जो कंजर्वेशन थी फॉरेस्ट की, वो कहीं ना कहीं हम लोग ये बोल सकते हैं कि वो कंजर्वेशन नहीं हो रही थी, जस्ट उनको कंट्रोल किया जा रहा था फॉरेस्ट को बाय द अनदर गवर्नमेंट, ठीक है। और उसके बाद क्या करते थे वो, वो अपनी मर्ज़ी से टिम्बर को कलेक्ट करते और इम्पोर्टेंट जो चीज़ें होती लाइक वो रेलवे लाइंस को एक्सपैंड करना हो या अदर कंट्रीज़ की डिमांड्स को फुलफ़िल करना हो, वार नेसेसिटीज़ को पूरा करना हो, तो इन जगह पर उनकी मतलब, अ, इन हम लोग बोल सकते हैं उनको वहाँ पर यूज़ किया जाता था फॉरेस्ट को, ठीक है। नेक्स्ट बताया गया गवर्नमेंट ने कुछ और वेज भी रिकॉग्नाइज़ कर लिए कि हम लोग को क्या करना, अपने गोल को मीट करने, मतलब अपना टारगेट अचीव करने के लिए हम लोग को क्या करना होगा। उन्होंने कुछ लोगों को कहा कि जो लोग फॉरेस्ट के नियर बाय रहते थे, जो लोग जंगल के पास रहते थे, उनको कहा कि आप अपनी इन्वॉल्वमेंट दे सकते हो फॉरेस्ट को क्या करके, फॉरेस्ट को सेफ गार्ड करके, उसकी गार्डिंग करके, मतलब उसकी टेक केयर करके, है ना। देन उसके बाद देखा कि बहुत सारे ऐसे केसेस देखे गए अक्रॉस इंडिया में भी कि मिज़ोरम से लेकर केरला तक ये जितना भी डेंस फॉरेस्ट था उसमें क्या किया गया, सिर्फ कुछ ही मतलब, अ, विलेज जो थे वो प्रोटेक्टेड थे, जिसमें उन्होंने क्या किया, कुछ सेक्रेड ग्रोव्स को मतलब, अ, प्रोटेक्ट करना शुरू कर दिया, जिनका नाम था सरनास हो गया, देवा रकुंदू, ठीक है, कन हो गया, राई हो गया, एट्सेट्रा। ये कुछ ऐसी चीज़ें थी जिनको, कुछ ऐसे ग्रोव्स थी जिनको प्रोटेक्ट करा जाने लगा। और कुछ विलेजेस थे, यहाँ पर ये बताया गया कि वहाँ पर ना पेट्रोलिंग होती थी, किसके मतलब अपने फॉरेस्ट में पेट्रोलिंग का मतलब क्या हो गया, एक लिमिटेड टाइम पीरियड के लिए वो जस्ट टेक केयर करने के लिए, देखने सुनने के लिए जाते थे फॉरेस्ट में। और क्या करते थे, उनको हाउस होल्ड टेकिंग मतलब कुछ ना कुछ उनको रिटर्न में मिलता था। और मतलब उनका इन शॉर्ट अगर देखें तो वहाँ पर उन्होंने ना फॉरेस्ट की टेक केयर करने के लिए कुछ गार्ड्स जो थे, जिनको फॉरेस्ट गार्ड्स कहा जाता है, वो रख दिए, मतलब वहाँ पर, अ, हम लोग बोल सकते हैं लगा दिए गए थे।
तो लोकल फॉरेस्ट कम्युनिटीज़ जो थी और इन्वायरमेंटलिस्ट थे जो आज के टाइम पर वो ये सोचते हैं कि फॉरेस्ट मैनेजमेंट की अलग अलग फॉर्म्स होती हैं अकॉर्डिंग टू their necessity, है ना। तो आज के टाइम पर भी बहुत सारे ऐसे रूल्स एंड रेगुलेशंस लगाए गए हैं जिसके बेसिस पर हम लोग ये बोल सकते हैं कि फॉरेस्ट को प्रोटेक्ट करा जा रहा है। तो ये था आप लोगों का इस वीडियो का एंड और ये चैप्टर आप लोगों का कंप्लीट हो गया है। नेक्स्ट हम लोग फोर्थ नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे। Thanks for listening and may God bless you all.